नमस्कार, मैं हूँ आपका Rudrabha और ये podcast स्कूल जाने वाले बच्चे और कॉलेज जाने वाले बच्चे, youth, मेरे जैसे youth और बहुतों के लिए मददगार साबित हो सकती है, क्योंकि इसमें जो चीज़ मैं बताऊंगा वो वही चीज़ बताऊंगा जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। तो क्या पता शायद आप कुछ जान जाएं। तो जो ऑलरेडी बहुत जानकार लोग हैं तो शायद उनको कुछ ज़्यादा कुछ नया सीखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हर वो इंसान जो एक नए लाइफ की तरफ, नई ज़िंदगी की तरफ बढ़ रहा है कि ये सोच के कि भाई कल को मेरे को कुछ और नई अपॉर्चुनिटी, अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाए, तो ये podcast डेफिनेटली बहुत मदद करेगी। तो शुरुआत होती है certification से। certification मतलब हो गया वही कि आपने कुछ किया तो आपको बदले में सर्टिफिकेट मिला। तो मैंने देखा इधर बीच देखते देखते कई सारे सर्टिफिकेट प्रोवाइड करने वाले इंस्टीट्यूशन खुल गए। मुझको कोई प्रॉब्लम ऐसे तो नहीं है पर्सनली, बट मुझे प्रॉब्लम है एक चीज़ से कि ये जो आप लोग पैसे, अपनी मेहनत का पैसा खर्च करके सर्टिफिकेट ले लेते हैं, इसकी एक्चुअल वर्थ और वैल्यू क्या है। क्योंकि एक अच्छी बात है, एक बुरी बात है। अच्छी बात यह है कि ये सर्टिफिकेशंस भी जो होती हैं सो कॉल्ड, अगर इसकी ग्लोबल वैल्यू है भी, जिनकी नहीं है उनकी तो बात छोड़ दीजिए, अगर है भी तो भी ये आपको फर्स्ट लेवल पे, फर्स्ट स्टेप पे या एलिमेंट्री लेवल पे ही हेल्प करता है। क्यों, मैं अभी एक्सप्लेन करूँगा अपने एक्सपीरियंस से। लेकिन उसके बाद सब कुछ आपके प्रोजेक्ट, आपके एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है अल्टीमेटली, राइट। सो पहले जो सर्टिफिकेट मिल रही है तो आप ये सिर्फ मत देखिए कि सर्टिफिकेट मिल गई इस फील्ड पे, ये देखिए कौन इशू किया है, ठीक है, कौन उसको ऑथराइज़ कर रहा है, ठीक है, और फिर देखिए उसकी, उस सर्टिफिकेट की वैल्यू क्या है, क्योंकि सर्टिफिकेट तो कोई भी दे सकता है, मैं भी आपको एक बना के दे सकता हूँ, ठीक है। तो क्या मेरे सर्टिफिकेट देने से आपको कहीं पे जॉब मिलेगा? ऑफ कोर्स नॉट, ठीक है। तो ये एक पहली चीज़ होती है, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत से इंस्टीट्यूट खोल देते, कहते हैं हम आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे। भाई आपकी वर्थ क्या है सर्टिफिकेट की, अपनी वर्थ पहले शो कीजिए। तो इसीलिए कई बार ऐसा हुआ कि बहुत से ऑर्गेनाइजेशन मुझे बुलाए और मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं पैसे के लालच को देखते हुए जुड़ा रहता या फिर ज्वाइन कर लेता, और या तो फिर मैं रियलिटी को एक्सेप्ट करते हुए मैंने उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया, क्योंकि this is a kind of cheating. Anyways, आप यहाँ पे दूसरी चीज़ आती है कि भाई हमको certification नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। अगर मैं किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का नाम नहीं लूँगा, एल्स पीपल विल कंसीडर कि एफ इफ़ दिस, मतलब सॉरी हिंदी में रखता हूँ कि ये, ये शायद स्पॉन्सर्ड एक podcast है या एफिलिएट है, ऐसा कुछ नहीं है।
हम सभी जानते हैं बहुत फेमस है, कोर्सेरा हो गया, एडीएक्स हो गया, ये सब बहुत फेमस है, पुराने खिलाड़ी हैं। तो इनके कुछ सर्टिफिकेट्स की वैल्यू भी होती है, एक्चुअली सारे की होती है। मैंने पर्सनली कभी एडीएक्स से कोई सर्टिफिकेट लिया नहीं है तो मैं वॉच नहीं कर सकता, but definitely they are the global players, they are the old players, sorry Hindi में फिर से, ये पुराने खिलाड़ी हैं वैश्विक स्तर के, तो इनकी एक रेपुटेशन मतलब एक इज्जत सम्मान है इनके सर्टिफिकेट की, ठीक है। तो ऐसे सर्टिफिकेट से मिलने पे आपको एलिमेंट्री लेवल पे, शुरुआती लेवल पे, चाहे इंटर्नशिप हो या छोटे लेवल पे पोस्ट हो, उसमें जाने में आसानी हो जाती है थोड़ी सी। अब जो मैटर करता है ये चीज़, आपके खुद के प्रोजेक्ट अगर आपने किए हैं वो तो बहुत बेसिक सी और बहुत प्लस चीज़ है, वो तो होना ही चाहिए। और साथ ही के साथ उसके बेसिस पे आपका सर्टिफिकेट हो गया, आपका प्रोजेक्ट हो गया, ठीक है। जनरली ये भी एक certification की बहुत अच्छी बात होती है कि वो सर्टिफिकेट भी तभी प्रोवाइड करते हैं, मतलब देते हैं आपको जब आपने कोई प्रोजेक्ट पे काम किया होता है, तो एक अच्छी बात होती है। अच्छे सर, जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर, करते हैं उनकी एक पहचान होती है। बट अगेन हर वो ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोजेक्ट करवा के सर्टिफिकेट दे वो सही हो ये ज़रूरी नहीं, तो आपको थोड़ा मार्केट रिसर्च करना होता है, ठीक है। तो वेयर I was, हाँ, तो आपने प्रोजेक्ट किया तो आपको इंटर्नशिप मिल गई, एलिमेंट्री लेवल पे जॉब मिल गया। अब क्या, अब ये जो आपका एक्सपीरियंस है या आपने जितने भी क्लाइंट के प्रोजेक्ट या अदरवाइज जैसे भी प्रोजेक्ट पे काम किया वो आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिलने लगती है। अब जैसे लॉकडाउन में क्या हुआ, क्या मतलब मेरा पर्सनल क्या चल रहा है अभी वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ कि जब मैंने शुरुआत किया, अगेन ये सर्टिफिकेट्स मुझे एलिमेंट्री लेवल पे घुसने में मदद किया, कंसल्टेशन में या फिर कह लीजिए प्रोजेक्ट्स, खुद के प्रोजेक्ट्स थे तो उसको बिल्डअप किया, उससे भी एक पोर्टफोलियो बना। तो क्या हुआ फिर जैसे जैसे काम करता गया तो प्रोजेक्ट की संख्या बढ़ने लगी, प्रोजेक्ट मेरी वर्सेटैलिटी बढ़ने लगी, क्योंकि अलग अलग लेवल पे अलग अलग तरह के प्रोजेक्ट पे काम करने लगा, जिस फील्ड से मैं हूँ उस फील्ड में। तो ये चीज़ बढ़ती चली गई। और अभी जिस पोजीशन में हूँ यहाँ पे दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ कि सर्टिफिकेट की कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, क्योंकि द जो रिकमेंडेशन इंटरनल मिलते हैं मुझे और जो क्या कहते हैं प्रोजेक्ट्स हैं, that is much more than sufficient to fetch any work और project. But that is there is another scenario कि अभी मार्केट की बैंड बजी पड़ी है, ये भी एक हकीकत है। तो ऐसे केस में क्या है हमारे पास, हमारे पास ऐसे केस में क्या है कि हम और भी नई चीज़ों को सीख सकते हैं। तो मैं अभी बेसिकली क्या करता हूँ कि ये एक फैक्ट है कि पहले जो काम था, पहले जो चीज़ें थी वो बहुत हद तक रिड्यूस हो चुकी है। If I am not wrong तो इवन गवर्नमेंट जॉब्स में भी कुछ कट्स हुए हैं मेरे ख्याल से, I am not sure but ऐसा सुनने में आया था। तो अगर ऐसी बात है तो कट हो या थोड़ा सा रिड्यूस होना हो या डायरेक्टली इनडायरेक्टली थोड़ा बहुत तो हर जो है सेगमेंट इफेक्ट हुआ है इस आ, क्या कहते हैं पेंडेमिक से, जो उसके आफ्टर इफेक्ट्स भी कह लीजिए अभी हैं। अभी तो आफ्टर इफेक्ट्स असली आने बाकी हैं, आई होप कि सब अच्छा ही हो।
तो अभी इस केस में क्या करें? तो जो बिगनर्स हैं और जो मेरे जैसे youth हैं, हमारे पास एक चीज़ तो थोड़ी सी रिलेटिवली ज़्यादा बढ़ गई है, वो है टाइम। इस टाइम में दो चीज़ें कर सकते हैं। जो बिगनर है उनको मैं यही रिकमेंड करूँगा कि ग्लोबल लेवल पे, मतलब वैश्विक स्तर पे रिकॉग्नाइज्ड, मान्यता प्राप्त, ठीक है, certification कोर्स को करें, ठीक है। मैं किसी को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, आप खुद research करें, गूगल नामक एक जगह है, खोजें। और स्कूली बच्चे तो ज़रूर से करें, ठीक है। अगर आपके पास फ्री टाइम थोड़ा मिल रहा है तो एग्ज़ाम्स के पहले ना करें, एग्ज़ाम्स के दौरान ना करें, ठीक है। स्कूल का होमवर्क पहले करें, ठीक है। और कॉलेज वाले तो पक्का करें, यूनिवर्सिटी वाले। और छोटे मोटे खुद के प्रोजेक्ट बनाएं। टेक्निकल वाले हो, कोडिंग वाले हो तो गिटहब के अपनी प्रोफाइल को मेंटेन करो, बढ़िया करो और क्या। और अगर नहीं, जैसे जो वेब डेवलपर वाले हैं, जैसे मैं एसईओ वाला था तो मैं क्या कहते हैं अपने साइट्स को रैंक करवाता था डिजायर्ड कीवर्ड पे, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो वो एक प्रोजेक्ट पे बनाओ। तो इधर बीच क्या कर रहा हूँ मैं कि अपने और प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा हूँ। मैं पर्सनल चीज़ अपनी बता रहा हूँ। वाई? क्योंकि this is what I can suggest you, क्या जो मैं खुद कर रहा हूँ, मैं यही आपको सुझाव दे सकता हूँ। तो आप अगर मान लीजिए ऑलरेडी certification कर चुके हैं, ऑलरेडी काम कर चुके हैं और थोड़े बहुत मेरे तरह वेले बैठे हुए हैं, वेले मतलब कि जो आप अपने अभी प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं। So I am trying to build something for the government indirectly, कि सो दैट ऐसा I am trying to build something कि जो हमारे इंडिया को, कंट्री को आगे बढ़ने में मदद कर सके। तो सो दैट मेरा अगला गोल यही है कि मैं बड़े और एम्बिशियस प्रोजेक्ट को जब मार्केट से थोड़ा सही होगा, जब अच्छे दिन सही में आने लगेंगे तो मुझे मौका मिल सके। क्योंकि मौका तो एक ही चीज़ से मिलेगा हम जैसे youth को, वो है हमारे एक्सपीरियंस, स्किल और प्रोजेक्ट्स से। तो क्या हुआ कंक्लूजन, स्टार्टिंग कर रहे हो तो मस्त certification करो और थोड़े बहुत प्रोजेक्ट करो, और अगर ऑलरेडी certification कर चुके हो तो दबा कर प्रोजेक्ट करो खुद के क्लाइंट के कैसे भी, ठीक है। यही हमारे अच्छे दिन इन फ्यूचर वापस लाएंगे। और जो अगर नहीं करोगे तो जब अच्छे दिन सबके आ रहे होंगे तो तुम्हारे नहीं आएंगे। तो ये भाई वाला सजेशन था, बाकी देख लो। Good night, thank you so much for listening.